ओम श्री गणेशाय नमः। जय भोलेनाथ, जय Shiv Shakti। Welcome back to our channel. कैसे हैं आप सब? आज हम एक weekly reading करने जा रहे हैं फॉर the SAGITTARIUS sign, यानी कि धनु राशि के लिए, और देखेंगे आने वाला ये जो हफ्ता है आप सभी लोगों के लिए क्या चेंजेस लेके आ सकता है। आ, ये जनरल रीडिंग है। अगर आप पहली बार चैनल पे आ रहे हैं, welcome you. Don't forget to like, share and subscribe our channel. और बाकी की जो डिटेल्स है अपॉइंटमेंट के लिए वो भी स्क्रीन पर आ रही हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। डेली tarot reading के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। सो लेट्स बिगिन और देखते हैं SAGITTARIUS कैसी रहेगी आपकी love लाइफ इस हफ्ते। Okay, so Sagittarius, I think you are into a closed off energy, ऐसा मुझे लग रहा है, या आप जगल कर रहे हैं। Let's find out. Okay Sagittarius, आप किसी को रीच आउट भी करना चाहते हैं, प्लस आप you know express भी नहीं करना चाहते, और may be you are confused, और maybe you already have lot lot of options around you, ठीक है, जो आपको रिस्ट्रिक्ट रख रहे हैं, और lot of stuff going on in mind, बहुत कुछ चल रहा है माइंड में, ये चीज़ें हो सकती हैं। बट येस, ज़्यादा तो मुझे ये लग रहा है कि lot of stuff going on in mind, ठीक है, और maybe there are lot of things you keep, आप अपने अंदर रखते हैं, ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं करते हैं। So it's about you only. मुझे ऐसा लग रहा है कि आप माइंड नहीं मेकअप कर पा रहे। On the other hand your person, they are totally totally resisting them, ठीक है, you know like ठीक है, स्टक uh, नहीं रखना चाहते अपनी लाइफ में वो जो भी कर रहे हैं। बट I think here मुझे ऐसा लगता है कि ये जो पर्सन है अपनी एम्परर फॉर्म में है, ठीक है, अपने आप पे काम कर रहे हैं, lot of like you know maybe काम पे फोकस कर रहे हैं अभी फ़िलहाल, चाहे जो भी आपका रिलेशन है, हस्बैंड वाइफ है, जो भी है। But I think here you seems you seem to be confused. आप कंफ्यूज्ड हैं, आप परेशान हैं, आप जो भी हैं, बट ये चीज़ मुझे दिखाई दे रहा है। और मुझे ऐसा लगता है आपको लाइक you know try कर रहे हैं, शायद कोई और रिलेशनशिप काम कर जाए, ये काम कर जाए, वो काम कर जाए, but you know I don't think, या maybe it's about that. अच्छा, कुछ लोगों के लिए यस uh, लाइक आपके पार्टनर है, इस वजह से आपसे थोड़ा सा दूरी बनाए हुए हैं, ये भी रीज़न हो सकता है। ओके, नाउ इस पर्सन का नेक्स्ट मूव देखिए, it's just about missing, it's just about nostalgia, ठीक है, कि ये पर्सन आपको मिस करते हैं, but move I don't think कोई मूव ले रहे हैं आपकी तरफ। और आपकी तरफ से मुझे ऐसा लगता है uh, कि you are already, कुछ लोग हो सकता है दे आर ऑलरेडी मैरिड, ठीक है, uh, या एक, कोई कनेक्शन है ऐसा, थर्ड पार्टी कनेक्शन, ठीक है, so there is something going on in your life, ठीक है, and you are confused about that, और कुछ ठीक नहीं चल रहा है, सो मे बी ये भी रीजंस हो सकता है कि आप डिसाइड, और आप सोच रहे हैं कब इस uh, आप सर्कल से बाहर निकलेंगे। So what's the outcome? I think it's all about like Somebody wants reconciliation. आप कोई, कोई यहाँ रिकन्सिलिएशन चाहता है, कोई बात करना चाहता है। Maybe somebody is ashamed, uh, कि उन्होंने पास्ट में क्या किया या ऐसा कुछ हो सकता है, और, uh, I don't know, uh, ये किसकी तरफ से है, या कोई सॉरी बोलना चाहता है, या कोई सोच रहा है कि पास्ट में क्या हुआ, दिस एंड दैट। तो ये सारी चीज़ें मुझे SAGITTARIUS के लिए दिखाई दे रही हैं। Okay, so let's talk about your career Sagittarius. Career कैसा रहेगा आपका? Okay, so we have here, देखिए आप अपनी पोजीशन के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, आप जिस पोजीशन पे हैं जो भी है बहुत कुछ कर रहे हैं, but now I think you are finally getting bored. बहुत बोर हो रहे हैं आप इस चीज़ से। आप सोच रहे हैं निकलो भाई यहाँ से, कुछ और ट्राई करें, ठीक है, कुछ और करें, because you are not feeling that content, satisfied नहीं है। तो आउटकम क्या है? आई थिंक देखो एक चीज़ तो आपको टॉलरेट करनी पड़ेगी, या तो आपको इसको छोड़ के आगे बढ़ना होगा, हार्ट ब्रेक दिखाई दे रहा है तो वो आपको फेस करना होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर चेंज चाहिए है तो कुछ टाइम के लिए आपको इस चीज़ को फेस करना होगा, सो that आप आगे की तरफ बढ़ सकें और वो कर सकें जो आपको एक्चुअली में हैप्पी रखता है, एक्चुअली में कंटेंट रखता है, ठीक है। And we have success here, तो it's your, it's like it's your wish, it's your calling कि आप क्या करना चाहते हैं। एंजल्स तो यही बता रहे हैं, बाकी लेट्स सी क्या गाइडेंस है भगवान की तरफ से, गाइड्स की तरफ से, एंजल्स की तरफ से, वो आपको क्या गाइड कर रहे हैं इस, अ, सिचुएशन के लिए, you know. Okay, let go. देखिए पहला ही card, let go, let go, let go, and अपनी सक्सेस की तरफ ध्यान दीजिए, आगे बढ़िए, ठीक है। आप, मुझे ऐसा लगता है सिर्फ सफ़र कर रहे हैं, यू आर जस्ट सफरिंग। आप बस अपने हार्ट चक्रा को बस लाइक क्लोज करके and you are just suffering. आपको लग रहा है कि, हम्म, मतलब आप हैप्पी नहीं हैं, यू आर नॉट हैप्पी, ठीक है। So let go of things, no more serving you. जो चीज़ें आपको जाने दीजिए, आगे की तरफ बढ़िए, move on forward in life, या एटलीस्ट कुछ ऐसा कीजिए, अ, जो आपको खुशी देता हो, in a right way of course, not in a wrong direction. और दूसरों की चीज़ें बहुत टेम्प्ट करती हैं, ठीक है। अ, लाइफ में बहुत चीज़ें होती हैं टेम्पटिंग नज़र आती हैं, बट एक्चुअली में वो आपके लिए अच्छी नहीं होती है। तो वो, वो सोच रखना बहुत ज़रूरी है। Coming back to the point, I think it's about transformation, it's about like एक मेजर चीज़ है, आपको अपने आप को बैलेंस करके, आपको हर चीज़ को अपने आप को पक्का करके और तब आप, अ, आप आगे बढ़ सकते हैं। यस, बट यस, ये चीज़ मुझे दिखाई दे रही है for the Sagittarius. This is it. I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। डू कमेंट एंड, uh, हमें बहुत अच्छा लगता है जब आप कमेंट करते हैं। तो thank you so much all for your love and support. मिलती हूँ next time with another reading. Till then take care, bye. अपना ख्याल रखिए।